नमस्कार दोस्तों, मैं यश गौतम, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ Estimated Balance sheet कैसे तैयार करें। इससे पहले मैंने आपको सिखाया था प्रोविजनल बैलेंस शीट तैयार करना, ठीक है। लेकिन जो आप स्क्रीन पर शीट देख रहे हैं ये Fully Automatic है। आप किसी भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर जो आपका डाटा होगा उससे आप जैसे ही इसमें टाइप करेंगे मैनुअली, आपकी estimated profit and loss account, estimated balance sheet, ठीक है, और प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट ऑटोमेटिक ही तैयार हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसमें फॉर्मूले का यूज़ किया जाता है। अब कौन-कौन से फॉर्मूले हमें यहाँ पर लगाने होते हैं वो इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा, ठीक है। यदि आपने मेरी प्रोविजनल बैलेंस शीट तैयार करने वाली वीडियो नहीं देखी है तो एंड स्क्रीन में जाकर आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। और दोस्तों, यदि आप इस शीट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप इस शीट को भी डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को भी लाइक कर दीजिए ऐसी बेनिफिशियल वीडियोस की। तो यदि आप इस शीट को डाउनलोड करते हैं तो उसके लिए मैं आपको इंस्ट्रक्शंस बता देता हूँ। देखिए, आपको बस provisional profit and loss account और प्रोविजनल बैलेंस शीट में ही मैनुअल अमाउंट डालनी है। किससे? अपने अकाउंटिंग डाटा से, ठीक है, जो आपका टैली डाटा है या कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर डाटा है, ठीक है, उससे एस्टिमेटेड और प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट में कोई भी मैनुअल अमाउंट नहीं डालनी है। आपको प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट में कोई भी अमाउंट नहीं डालनी है, ठीक है, और ना ही एस्टिमेटेड में डालनी है, ठीक है। सिर्फ आपको कहाँ पर डालनी है? प्रोविजनल में। ये वाली प्रोविजनल है ना, प्रोविजनल लिखा हुआ है इस पर, तो इसमें मैनुअल यहाँ पर डालनी है, ठीक है। इसी प्रकार बैलेंस शीट में भी मैनुअल डालनी है, लेकिन आपको इसमें जो आपकी estimated profit and loss account होगा, Estimated Balance sheet होगी, projected profit and loss account होगा और प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट होगी, इसमें कोई भी अमाउंट नहीं डालनी है, अदरवाइज जो फॉर्मूले लगे हुए हैं वो हट जाएंगे, ठीक है। यदि आप इस शीट को डाउनलोड करके जब अपनी estimated profit and loss account और बैलेंस शीट तैयार कर रहे हैं, ठीक है, या प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट तैयार कर रहे हैं, तो सिर्फ आप provisional profit and loss account और प्रोविजनल बैलेंस शीट में ही अमाउंट डालें, ठीक है। तो दोस्तों चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, आप एक्सपर्ट से भी अपनी प्रोविजनल बैलेंस शीट या Estimated Balance sheet या प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट भी तैयार करा सकते हैं दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट करके। तो दोस्तों चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब ये हमारी पहले से ही प्रोविजनल बैलेंस शीट बनी हुई है, ठीक है, जो कि मैंने इससे पहले वाली वीडियो में आपको सिखाया था प्रोविजनल बैलेंस शीट बनाना। तो देखिए, मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ, मैंने पहले वीडियो में भी बताया था प्रोविजनल बैलेंस शीट के बारे में, Estimated Balance sheet के बारे में और प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट के बारे में। आपसे Loan को रिन्यू कराने के लिए या आपका जो पहले से लोन चल रहा है उसके लिए आपसे provisional balance sheet, estimated balance sheet या प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट या इसमें से कोई सी भी आपसे मांग सकता है। ठीक है, तो प्रोविजनल कौन सी होती है? अब जैसे मान लीजिए हमारा मंथ चल रहा है नवंबर 22, ठीक है, तो आपसे जो आपकी करंट पोजीशन है बिजनेस की, तो उस करंट पोजीशन को जानने के लिए आपसे प्रोविजनल बैलेंस शीट मांग सकता है। तो इसमें हम प्रोविजनल बैलेंस शीट बनाएंगे 1 अप्रैल 22 से लेकर 31 अक्टूबर 22 तक। ठीक है, और बात करें हम एस्टिमेटेड की। अब देखिए जैसे अब हम प्रोविजनल बैलेंस शीट तैयार कर रहे हैं 31 अक्टूबर तक, ठीक है, लेकिन बैंक आपसे मांग लेगा 31 मार्च तक। अभी तो मार्च आया नहीं है, लेकिन हमें किसके बेस पर, जो हमारी प्रोविजनल बैलेंस शीट है, जो करंट पोजीशन है, उसके बेस पर हमें Estimated Balance sheet तैयार करनी है। ठीक है, तो वो होती है हमारी Estimated Balance sheet. अब बात करें हम प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट की। प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट यानी कि नेक्स्ट ईयर की। तो अब मैं आपको बता देता हूँ इसमें कौन-कौन से फॉर्मूले यूज़ किए जाएंगे। अब देखिए ये तो है हमारी करंट पोजीशन, ठीक है, प्रोविजनल बैलेंस शीट में हमारा नेट प्रॉफिट है 5,03,699 रुपये। ठीक है, अब हमें इसमें कौन सी बनानी है, Estimated Balance sheet. तो Estimated Balance sheet बनाने के लिए हम क्या करते हैं, हम 0.5% या 1% या 2% अपनी सभी चीज़ों को बढ़ा देंगे। ठीक है, मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूँ। आप क्या करेंगे, अपनी सभी चीज़ों को बढ़ा देंगे। अब जैसे मान लीजिए हमारा ओपनिंग स्टॉक है, ठीक है, यहाँ पर मैं फॉर्मूले भी आपको बता रहा हूँ, इक्वल, ठीक है, ये हमारा ओपनिंग स्टॉक है, ये कब तक का है, 31 अक्टूबर तक का। ठीक है, तो इसमें हम क्या करेंगे, 2% बढ़ा देंगे। तो इस अमाउंट का 2% हम निकालेंगे, मल्टीप्लाई 2 डिवाइड बाय 100, ठीक है, और इसमें प्लस कर देंगे यही अमाउंट, एंटर। अब हमारी ये वाली जो फिगर आई है, ये आई है 31 मार्च 23 तक की। ठीक है, अब इसी प्रकार जैसे परचेज है, अक्टूबर तक परचेज कितनी है, 25,14,980 रुपये। अब इसे भी हम 2% बढ़ा देंगे, ठीक है, मल्टीप्लाई 2 डिवाइड बाय 100 और प्लस यही अमाउंट, एंटर। ठीक है, तो सभी में यही फॉर्मूले यूज होंगे। ठीक है, अब जैसे सेल है तो सेल को भी हम बढ़ाकर दिखाएंगे, कितना, 2% प्लस यही अमाउंट को इसमें प्लस कर देंगे। ठीक है, क्लोजिंग स्टॉक है, इसको भी 2% बढ़ा लेंगे और इसको भी हम प्लस कर देंगे। अब हमारा कितना जीपी आ गया, 31 मार्च 23 तक कितना आ गया हमारा जीपी, तेरह लाख पचास है। इकतीस अक्टूबर तक कितना था, तेरह लाख चौबीस हज़ार एक सौ सतहत्तर रुपये। ठीक है, ये हमारा, हम बात करते हैं अब एक्सपेंसेस की। तो सभी चीज़ें हमें 2% इंक्रीज़ करनी है। ठीक है, चाहे वो खर्चे हों, चाहे आपकी सेल हो, चाहे आपकी परचेज हो, चाहे आपकी फिक्स्ड एसेट्स हो, ठीक है, सभी चीज़ें आपको 2% बढ़ानी है।
ठीक है, प्लस ये अमाउंट, एंटर। ठीक है, अब इस फार्मूले को कॉपी करेंगे, नीचे पेस्ट कर देते हैं। ये जो फार्मूला है इसको कॉपी करेंगे और इसे नीचे तक इसको कर देंगे पेस्ट। अब हमारा देखिए पाँच लाख तेरह हज़ार सात सौ तिहत्तर रुपये आ चुका है नेट प्रॉफिट। ठीक है, कब तक? इकतीस मार्च तेईस तक। तो अब हमारा estimated profit and loss account बिल्कुल तैयार है कुछ ही सेकंडों में। अब चलते हैं हम बैलेंस शीट पर। शीट में इसे भी दो परसेंट ही हम बढ़ा देंगे, यहाँ पर प्लस कर देंगे इसको, ठीक है, इसी अमाउंट को कर देंगे। ठीक है, ऐसे ही इसको करना है, इसका दो परसेंट निकालेंगे और प्लस कर देंगे इसको, एंटर। ठीक है, अब हमारा ये जो प्रॉफिट होगा ये कहाँ से आएगा, कहाँ से आएगा? ये आएगा हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से। तो ये हमें कुछ नहीं करना है, ये ऑटोमेटिक टू परसेंट हमारा इंक्रीज हो गया। अब बात करें हम सैलरी पेबल की, तो सैलरी पेबल को भी हम दो परसेंट यहाँ पर बढ़ाकर इसी अमाउंट को हम प्लस कर देंगे। ठीक है, ऐसे ही इसको करेंगे, इसका दो परसेंट निकालेंगे प्लस इस अमाउंट को हम ऐड कर देंगे। ठीक है, अब बात करें हम फिक्स्ड एसेट्स की, तो फिक्स्ड एसेट्स में भी हमें टू परसेंट ही इंक्रीज करना होगा। ठीक है, यदि हम इसमें परसेंटेज को कम या ज़्यादा कर देंगे तो हमारा तो हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी सही तरह से तैयार नहीं हो पाएगा और ना ही आपकी बैलेंस शीट मिल पाएगी। ठीक है, दोनों साइड है, तो इसमें ठीक है इसको प्लस कर देंगे। अब इसका यहाँ पर पंद्रह परसेंट डेप्रिसिएशन यहाँ पर चार्ज हो गया, जो कि इसमें ऑटोमेटिक ही हो गया, यहाँ पर फॉर्मूले यूज़ मैंने किए हुए हैं। ठीक है, अब इसी प्रकार इसको भी हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड बाय हंड्रेड, ठीक है, प्लस यही अमाउंट। तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं फॉर्मूले को, यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर भी पेस्ट कर देंगे। अब नीचे आ जाते हैं, नीचे भी यहाँ पर amount multiply two divide by hundred plus यही अमाउंट। अब इसको भी हम कॉपी करेंगे और इसको भी हम पेस्ट कर देंगे। इसमें लायबिलिटी साइड कितनी अमाउंट है टोटल, अट्ठाईस लाख उनासी हज़ार छियासी रुपये अड़सठ पैसे। अब इसमें कितना आ रहा है एसेट साइड, उनतीस लाख तीस हज़ार छियासी रुपये अड़सठ पैसे, यानी कि हमारा इसमें अभी डिफरेंस आ रहा है। ठीक है, तो डिफरेंस एक बार हम देख लेते हैं कितना आ रहा है हमारा। ठीक है, इसको इससे माइनस कर देंगे, कितना हो गया, इक्यावन हज़ार रुपये का डिफरेंस इसमें आ रहा है। ठीक है, तो मैंने आपसे पहले ही बताया था जो आपको यहाँ पर फॉर्मूले यूज़ करने हैं वो सही तरह से करने हैं। ठीक है, अदरवाइज़ आपकी जो बैलेंस शीट है वो नहीं मिल पाएगी। तो मैं आपको बता देता हूँ हमारा इक्यावन हज़ार रुपये का फ़र्क कहाँ पे आ रहा है। हम एक चीज़ यहाँ पर भूल गए थे, अनसिक्योर्ड लोन। ठीक है, तो अनसिक्योर्ड लोन को भी हम दो परसेंट बढ़ा देंगे। ठीक है, प्लस एंटर। अब जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी लायबिलिटी साइड भी उनतीस लाख तीस हज़ार छियासी रुपये अड़सठ पैसे और हमारी एसेट साइड भी बिल्कुल मैच है।
ठीक है, बहुत ही ईजी है बनाने में। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम जाएंगे estimated profit and loss account और Estimated Balance sheet पर। क्या पहले मैंने आपको दिखाया था estimated profit and loss account और Estimated Balance sheet में कोई भी अमाउंट नहीं आ रही थी, लेकिन जैसे ही हमने यहाँ पर अमाउंट डाली है तो हमारी estimated profit and loss account और Estimated Balance sheet ऑटोमेटिक ही तैयार हो चुकी है। हमने क्या किया है, हमने यहाँ पर अमाउंट डाली है, ठीक है, यहाँ पर डाली है और बैलेंस शीट में डाली है, और हमारा इसमें estimated profit and loss account और Estimated Balance sheet दोनों ही तैयार हो चुकी हैं। ठीक है, अब आपको करना क्या है मैं बता देता हूँ एक बार। यहाँ पर तो फॉर्मूले हमने यूज़ कर लिए हैं, लेकिन यहाँ पर भी बता देता हूँ। अब आपको करना क्या होगा, यहाँ पर equal opening stock, opening stock कौन सा है हमारा, ये वाला, ठीक है, ये वाला नहीं डालना है आपको, ये वाला, ठीक है, जो हमने फॉर्मूले यूज़ किए हैं, एंटर कर देंगे। फिर यहाँ पर इक्वल, फिर जाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पर, यहाँ पर परचेज पर जाएंगे, एंटर। तो इस प्रकार सभी जितने भी आपके opening stock, sale, purchase, closing stock, ये जितने भी एक्सपेंसेस हैं सभी में इसी प्रकार ही इक्वल का साइन लगाकर, ठीक है, और यहाँ से एंटर कर देंगे। ठीक है, ऐसे ही हमें बैलेंस शीट पर करना है। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी ये बिल्कुल मैच है। तो इसी प्रकार ही Estimated Balance sheet आपको तैयार करनी है। हम इसमें 0.5%, 1% या 2% जितना भी आप चाहें इसमें बढ़ा सकते हैं। तो ऐसे हम Estimated Balance sheet तैयार करते हैं। अब इसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा Projected Balance sheet कैसे तैयार करें। ठीक है, तो दोस्तों यदि आपने मेरा अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, और इस शीट को यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आपको कुछ भी नहीं करना, provisional profit and loss account में टैली से मैनुअली डालना है, ऐसी बैलेंस शीट में डालना है, आपकी ऑटोमेटिकली ये तैयार हो जाएगी। और आप ध्यान रखें, estimated profit and loss account, estimated balance sheet, projected P and L, projected balance sheet, इसमें जो ये जो शीट है इसमें कोई भी अमाउंट आपको मैनुअली नहीं डालनी है, क्योंकि इसमें ऑटोमेटिकली फॉर्मूले पहले से ही लगे हुए हैं। यदि आप डाल देंगे तो आपकी ये मैच नहीं होगी और प्रॉपर तरीके से आप इसमें नहीं कर पाएंगे। ठीक है, और मैं आपको एक बात और बता देता हूँ। अब जैसे मान लीजिए आपके कुछ एक्सपेंसेस ऐसे हैं जो कि इनमें से नहीं है या इससे अलग है, तो आपको करना क्या होगा, इसमें आपको ये यहाँ पर बढ़ाकर आप इसमें ऐड कर सकते हैं। लेकिन ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया है सेम ऐसे ही होगा, ये फॉर्मूला यहाँ पर कॉपी हो जाएगा, ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर कॉपी हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर आप कर देंगे, करने के बाद ये ऑटोमेटिकली आपका एक्सपेंसेस जो है वहाँ पर बढ़ जाएगा। लेकिन आपको हो सकता है आपको मैनुअली ही डालना पड़े एस्टिमेटेड पी एंड एल और Estimated Balance sheet में, यदि आप फिक्स्ड एसेट्स अपनी बढ़ा रहे हैं। ठीक है, मैनुअल आप डाल सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें और इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। और यदि आप एक्सपर्ट से अपनी provisional balance sheet, estimated balance sheet या Projected Balance sheet तैयार करना चाहते हैं तो दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।